मेरे कुछ ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं जो कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि टिपिकली क्या है आप कहते हैं कि वर्ड टिपिकली को लेकर अक्सर मैं कन्फ्यूज हो जाता हूँ तो आई ये फ्रेंट्स उनकी कन्फ्यूजन को खत्म करते हैं word typically का मतलब होता है आम तोर पर जैसे आम तोर पर मैं अंग्रीजी दवार नहीं खाता हूं तो इस sentence के लिए आप कहेंगे typically I don't take allopathic medicine यानि आम तोर पर मैं allopathic दवार नहीं खाता हूं कई बार आप अपने life में कहते हैं कि इसे करने में एक दो दिन लगते हैं तो इस sentence के लिए आप कह सकते हैं यानि आम तोर पर इसे complete होने में एक दो दिन लगते हैं यहां मैं आपको बता दू कि अगर word typically का इस्तिमाल आप sentence के सुरू में करेंगे तो आपको कॉमा से separate रखना होगा और अगर आप इसे sentence के अंदर लिखना चाहते हैं तो आप इसे main verb के पहरे लिखेंगे जैसा कि आपने यहां पर दिखा आए कुछ और examples देखते हैं ताकि या concept आपको और अच्छा से समझ में आ सके आम तोर पर एक अच्छा इंजिनियर एक दिन के लिए 1000 रुपिया लेता है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे यानि आम तोर पर एक अच्छा इंजिनियर एक दिन के लिए 1000 रुपिया लेता है या 1000 रुपिया चार्ज करता है कई वर आपको कहना होता है कि अप्रूबल मिलने में 4 हफ़ते लगते हैं तो इस sentence के लिए आप कहेंगे यानि आम तोर पर एक दिन में मैं 2 वीडियो शूट कर सकता हूँ तो इस sentence के लिए आप कहेंगे यानि आम तोर पर एक दिन में मैं 2 वीडियो शूट कर सकता हूँ तो फ्रेंट्स उम्मीद करता हूँ कि आपको यह बात समय में आया कि टिपिकली का मतलब होता है आम तोर पर तो फ्रेंट्स अकर वाकई आपने इस concept को समझा तो क्या इस topic पर कुछ sentences कम इन बॉक्स में नहीं लिखेंगे कुछ sentences कम इन बॉक्स में लिखें ताकि मैं देख सको कि आपने सही सीखा या गलत फिर मिलेंगे कुछ और अच्छा lessons के साथ तब तक के लिए अजय को कि वाई